Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vidya Mandir. अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या क्लास मेरी पहली बार देख रहे हैं इस वीडियो को, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो आज की क्लास हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी क्लास आ, क्लास का जो बेस है, जो टॉपिक है, वो है भारतीय बहुउद्देशीय परियोजनाएं। ठीक है, इस पर आज के सारे क्वेश्चंस होंगे। तो आज का आज की क्लास का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? क्या कह रहा है कि इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन ए है केरल में, ऑप्शन बी है हिमाचल प्रदेश में, ऑप्शन सी है अरुणाचल प्रदेश में और ऑप्शन डी है जम्मू कश्मीर में। तो क्वेश्चन क्या है, इडुक्की जल विद्युत परियोजना, कौन सी जल विद्युत परियोजना? इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो बताइए इसमें इसका राइट आंसर क्या है, कौन से राज्य में इडुक्की जल विद्युत परियोजना स्थित है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि केरल में। इडुक्की जल विद्युत परियोजना केरल में स्थित है। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में? क्या कह रहा है कि सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? ऑप्शन ए है हरियाणा, ऑप्शन बी है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन सी है हिमाचल प्रदेश और ऑप्शन डी है पंजाब। तो इनमें से सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि जम्मू कश्मीर। सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तो ये जम्मू कश्मीर में है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, बगलीहार जल विद्युत परियोजना। क्या कह रहा है कि बगलीहार जल विद्युत परियोजना की स्थापना किस नदी पर की जा रही है? क्या क्वेश्चन है कि बगलीहार जल विद्युत परियोजना की स्थापना किस नदी पर की जा रही है? ऑप्शन ए है सतलज, ऑप्शन बी है झेलम, ऑप्शन सी है चिनाब और ऑप्शन डी है सिंधु। तो इनमें से जो बगलीहार जल विद्युत परियोजना है वो कोई किस नदी पर है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि चिनाब नदी। जो बगलीहार जल विद्युत परियोजना है वो चिनाब नदी पर है। ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयना परियोजना किस आ, किस राज्य की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? क्वेश्चन क्या है कि कोयना परियोजना किस राज्य की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? ऑप्शन ए है बिहार, ऑप्शन बी है तमिलनाडु, ऑप्शन सी है आंध्र प्रदेश और ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। तो इनमें से कोयना परियोजना किस राज्य की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा बताएं।
इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी कि महाराष्ट्र। कोयना परियोजना किस राज्य की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? तो वो महाराष्ट्र की है, ठीक है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाथपा झाकड़ी परियोजना किस राज्य में स्थित है? क्या कह रहा है कि नाथपा झाकड़ी परियोजना किस राज्य में स्थित है? कौन सी नाथपा झाकड़ी परियोजना किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है उत्तराखंड, ऑप्शन डी है जम्मू कश्मीर। तो इनमें से नाथपा नाथपा झाकड़ी परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि हिमाचल प्रदेश। जो नाथपा झाकड़ी परियोजना है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नाथपा नाथपा झाकड़ी परियोजना क्या कह रहा है कि नाथपा झाकड़ी परियोजना किस नदी पर निर्मित है? इसमें कह रहा था किस राज्य में स्थित है, तो वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है नाथपा झाकड़ी परियोजना। और इसमें क्या कह रहा है कि नाथपा झाकड़ी परियोजना किस नदी पर निर्मित है, यानी किस नदी पर है। ऑप्शन ए है चिनाब, ऑप्शन बी है सतलज, ऑप्शन सी है रावी और ऑप्शन डी व्यास। तो इनमें से नाथपा झाकड़ी परियोजना जो कि हिमाचल प्रदेश में है तो वो किस नदी पर निर्मित है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि सतलज नदी। नाथपा झाकड़ी परियोजना सतलज नदी पर निर्मित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी पनबिजली कॉम्प्लेक्स निम्नलिखित में से किस एक नदी पर अवस्थित है? क्या कह रहा है कि टिहरी पनबिजली टिहरी पनबिजली कॉम्प्लेक्स निम्नलिखित में से किस एक नदी पर अवस्थित है? ऑप्शन ए है मंदाकिनी, ऑप्शन बी है अलकनंदा, ऑप्शन सी है भागीरथी, ऑप्शन डी है धौलीगिरा धौली गंगा। तो इनमें से जो टिहरी पनबिजली कॉम्प्लेक्स है वो किस नदी पर अवस्थित है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी है यानी कि भागीरथी। जो टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स है वो भागीरथी नदी पर अवस्थित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है ओंकारेश्वर परियोजना क्या कह रहा है कि ओंकारेश्वर परियोजना ओंकारेश्वर परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक से संबंध है? क्या कह रहा है कि ओंकारेश्वर परियोजना ऑप्शन, तो इसमें ऑप्शन ए है तापी, ऑप्शन बी है भीमा, ऑप्शन सी है चंबल और ऑप्शन डी नर्मदा। तो इनमें से ओंकारेश्वर परियोजना किस, इनमें से कौन सी नदी नदी में से नदी में से किस एक से संबंध है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी डी यानी कि नर्मदा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है नर्मदा, यानी कि जो ओंकारेश्वर परियोजना है वो नर्मदा नदी से संबंध है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, तपोवन और विष्णुगढ़, क्या कह रहा है कि तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ अवस्थित है? कौन सी परियोजना कह रहा है कि तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना, तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ अवस्थित है? ऑप्शन ए है उत्तराखंड, ऑप्शन बी है राजस्थान, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश और ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। तो इनमें से तपोवन विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ पर अवस्थित है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि उत्तराखंड। जो तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना है वो उत्तराखंड उत्तराखंड में स्थित है। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन है दुलहस्ती पावर स्टेशन। क्या कह रहा है? दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस एक किस एक नदी पर आधारित है? कौन सा दुलहस्ती पावर स्टेशन इनमें से किस एक नदी पर आधारित है? ऑप्शन ए है व्यास, ऑप्शन बी है चिनाब, ऑप्शन सी है रावी और ऑप्शन डी है सतलज। तो दुलहस्ती पावर स्टेशन जो दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस एक नदी पर आधारित है? तो बताइए इनमें से किस नदी पर आधारित है दुलहस्ती पावर स्टेशन? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी यानी कि चिनाब नदी पर, दुलहस्ती पावर स्टेशन चिनाब नदी पर आधारित है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है गंडक परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? क्या कह रहा है कि गंडक परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? ठीक है, क्या बताना है? गंडक परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? ऑप्शन ए है बिहार एवं पश्चिम बंगाल, ऑप्शन बी है बिहार एवं मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है बिहार एवं उत्तर प्रदेश और ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश। तो इनमें से गंडक परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है यानी कि बिहार एवं उत्तर प्रदेश। ठीक है, जो गंडक परियोजना है वो बिहार एवं उत्तर प्रदेश की उत्तर प्रदेश राज्यों की संयुक्त परियोजना है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है ढीकरोंग जल विद्युत परियोजना। क्या कह रहा है? ढीकरोंग जल विद्युत परियोजना देश के किस राज्य में निर्माणाधीन है? ऑप्शन ए है असम, ऑप्शन बी है झारखंड, ऑप्शन सी है उत्तराखंड, ऑप्शन डी है अरुणाचल प्रदेश। तो इनमें से ढीकरोंग जल विद्युत परियोजना देश के किस राज्य में निर्माणाधीन है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी है यानी कि अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर अरुणाचल प्रदेश है। डीकरोंग जल विद्युत परियोजना देश के किस राज्य में निर्माणाधीन है? तो वो ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका, अरुणाचल प्रदेश।
देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? क्या कहना है, क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सा एक जोड़ा है जो कि सुमेलित नहीं है, यानी कि जो कि गलत है, ये बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन ए है शिव समुद्रम केरल, ऑप्शन बी है गांधीनगर मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है जवाहर सागर राजस्थान, ऑप्शन डी है नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश। तो इनमें से कौन सा एक जोड़ा है जो कि सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन, बताइए क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि शिव समुद्रम जिसके साथ केरल दिया हुआ है, ये जोड़ा जो है ये गलत है, और जो बी सी डी है ये तीनों ऑप्शन राइट है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकटक शक्ति परियोजना। क्या कह रहा है? लोकटक शक्ति परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? लोकटक शक्ति परियोजना इनमें से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है केरल, ऑप्शन बी है मणिपुर, ऑप्शन सी है पश्चिम बंगाल और ऑप्शन डी है मेघालय। तो लोकटक शक्ति परियोजना इनमें से किस राज्य में स्थित है? तो बताइए इस, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि मणिपुर। जो लोकटक शक्ति परियोजना है वो मणिपुर राज्य में स्थित है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिहंद बांध परियोजना किन दो राज्यों की सिंचाई हो, होती है? क्या कह रहा है कि रिहंद बांध परियोजना, रिहंद बांध परियोजना से किन दो किन राज्यों की सिंचाई होती है? रिहंद बांध परियोजना से किन राज्यों की सिंचाई होती है? ऑप्शन ए है गुजरात और महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है ओडिशा और पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश और बिहार और ऑप्शन डी है केरल और कर्नाटक। तो इनमें से रिहंद बांध परियोजना से किन दो राज्यों की सिंचाई होती है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि उत्तर प्रदेश और बिहार। जो रिहंद बांध परियोजना से उत्तर प्रदेश और बिहार राज्यों की सिंचाई होती है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? क्या कह रहा है कि भाखड़ा नांगल परियोजना, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? ऑप्शन ए है रावी, ऑप्शन बी है ब्यास, ऑप्शन सी है झेलम, ऑप्शन डी है सतलज। तो इनमें से भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है, किस नदी पर बना हुआ है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि सतलज नदी। जो भाखड़ा नांगल परियोजना है वो सतलज नदी पर निर्मित है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, दामोदर नदी घाटी परियोजना से लाभान्वित लाभान्वित राज्य है। क्या कह रहा है कि दामोदर नदी घाटी परियोजना से लाभान्वित राज्य है। कौन सा राज्य है जो दामोदर नदी घाटी परियोजना से लाभान्वित है? ऑप्शन ए है पश्चिम बंगाल एवं झारखंड, ऑप्शन बी है पश्चिम बंगाल एवं बिहार, ऑप्शन सी है बिहार एवं उड़ीसा, ऑप्शन डी है पश्चिम बंगाल एवं उड़ीसा। तो इनमें से दामोदर नदी घाटी परियोजना किस परियोजना से कौन सा राज्य लाभान्वित है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है, यानी कि पश्चिम बंगाल एवं झारखंड। दामोदर नदी घाटी परियोजना से पश्चिम बंगाल एवं झारखंड जो राज्य है वो लाभान्वित है, यानी कि दामोदर नदी घाटी का नदी घाटी परियोजना का ये अच्छे से लाभ उठा रहे ये राज्य है पश्चिम बंगाल एवं झारखंड। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन तमिलनाडु एवं केरल की संयुक्त नदी घाटी परियोजना है? क्या कह रहा है कि तमिलनाडु और केरल की संयुक्त नदी घाटी परियोजना है। ऑप्शन ए है पेरियार, ऑप्शन बी है पराम पराम्बिकुलम अलियार, ऑप्शन सी है उडुक्की और ऑप्शन डी है पापनाशम। तो इनमें से कौन सी नदी घाटी परियोजना है जो कि संयुक्त नदी घाटी परियोजना है, दो राज्यों की है वो संयुक्त नदी घाटी परियोजना है तमिलनाडु एवं केरल की, तो वो कौन सी है? ठीक है, कौन सी नदी घाटी परियोजना है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि परा पराबिल पराम्बी पराम्बिकुलम अलियार। ठीक है, पराम्बिकुलम अलियार संयुक्त नदी घाटी परियोजना तमिलनाडु एवं केरल की संयुक्त नदी घाटी परियोजना है। ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन है, जायकड़ी बाड़ी सॉरी जायकबाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? क्या कह रहा है कि जायकबाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन ए है कृष्णा, ऑप्शन बी है कावेरी, ऑप्शन सी है गोदावरी, ऑप्शन डी है महानदी। तो इनमें से जायकबाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि गोदावरी। ठीक है, गोदावरी नदी जायक जायकबाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो जायकबाड़ी परियोजना गोदावरी नदी पर स्थित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदी घाटी परियोजना में से इनमें से यानी कि किस एक का लाभ एक से अधिक राज्य को प्राप्त होता है? यानी कि इनमें से कौन सी नदी घाटी परियोजना है जिसका लाभ सिर्फ एक राज्य को नहीं बल्कि एक से अधिक राज्य को इसका लाभ प्राप्त होता है? ऑप्शन ए है इडुक्की परियोजना, ऑप्शन बी है शरावती परियोजना, ऑप्शन सी है हीराकुंड परियोजना और ऑप्शन डी है चंबल घाटी परियोजना। तो इनमें से कौन सी नदी घाटी परियोजना है जिसका लाभ एक से अधिक राज्यों को प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा?
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी कि चंबल घाटी परियोजना। चंबल घाटी परियोजना जो है इसका लाभ एक से अधिक राज्यों को प्राप्त होता है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत पाक बग, बगालिहार बगलिहार क्या कह रहा है कि भारत पाक बगलिहार परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक पर स्थित है? क्या कह रहा है? भारत पाक बल बगलिहार परियोजना इनमें से किस नदी किस एक नदी पर स्थित है? ऑप्शन ए है चिनाब, ऑप्शन बी है सतलज, ऑप्शन सी है झेलम, ऑप्शन डी है व्यास। तो इनमें से भारत पाक बगलिहार भारत पाक बगलिहार परियोजना किस एक नदी पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि चिनाब नदी। ठीक है, जो भारत पाक बगलिहार परियोजना है वो चिनाब नदी पर स्थित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? क्या कह रहा है? इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन बी है केरल, ऑप्शन सी है हिमाचल प्रदेश और ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश। तो इनमें से इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि केरल में। जो इडुक्की जल विद्युत परियोजना है वो केरल में स्थित है। ठीक है, केरल राज्य में स्थित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण निम्न में से किस नदी पर किया गया था? कौन सी का? भारत में प्रथम, ठीक है, क्या कह रहा है कि भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण इनमें से किस नदी पर किया गया था? भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण इनमें से किस नदी पर किया गया था? ऑप्शन ए है गोदावरी, ऑप्शन बी है कावेरी, ऑप्शन सी है दामोदर, ऑप्शन डी है कोयना। तो भारत में प्रथम बोल रहा है ये, भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना इनमें से किस नदी पर किया गया था? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी कि दामोदर नदी पर। ठीक है, जो भारत में प्रथम फर्स्ट बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण किया गया वो दामोदर नदी पर किया गया था। द नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? क्या कह रहा है कि भारत की कह रहा है कि भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। ऑप्शन ए है हीराकुंड परियोजना, ऑप्शन बी है चंबल घाटी परियोजना, ऑप्शन सी है दामोदर घाटी परियोजना, ऑप्शन डी है भाखड़ा नांगल परियोजना। तो इनमें से भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि भाखड़ा नांगल परियोजना। जो भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है वो भाखड़ा नांगल परियोजना है। तो डी ऑप्शन इसका राइट है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है पराम्बिकुलम अलियार परियोजना। क्या कह रहा है कि पराम्बिकुलम अलियार परियोजना निम्नलिखित में से किन राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? क्या कह रहा है कि पराम्बिकुलम अलियार परियोजना, पराम्बिकुलम अलियार परियोजना इनमें से किन राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? ऑप्शन ए है केरल एवं तमिलनाडु, ऑप्शन बी है केरल एवं आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी है कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश और ऑप्शन डी है आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु। तो इनमें से पराम्बिकुलम अलियार परियोजना किन राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? यही क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पहले भी कुछ चार पांच क्वेश्चन के पहले ये क्वेश्चन आया था, उसमें चेंज था, उसमें राज्य दिए हुए थे, फिर पूछा था कि उसकी संयुक्त परियोजना कौन सी है, उसमें इसका राइट आंसर ये हुआ था पराम्बिकुलम अलियार परियोजना। इसमें ये योजना पहले दी हुई है पराम्बिकुलम अलियार परियोजना, और इसमें राज्य पूछा हुआ है कि इसमें कौन से राज्य की ये सम्मिलित परियोजना है और उसमें संयुक्त परियोजना, इन राज्यों की संयुक्त परियोजना कौन सी है, ऐसे करके क्वेश्चन था। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए है, यानी कि केरल एवं तमिलनाडु। केरल एवं तमिलनाडु की संयुक्त परियोजना पराम्बिकुलम अलियार परियोजना है। और पराम्बिकुलम अलियार परियोजना किन राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? तो ये केरल एवं तमिलनाडु राज्यों की सम्मिलित परियोजना है। कौन सी है? पराम्बिकुलम अलियार परियोजना। द नेक्स्ट क्वेश्चन है मचकुंड परियोजना। क्या कह रहा है कि मचकुंड परियोजना किन दो राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? क्या कह रहा है? मचकुंड परियोजना किन दो राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? ऑप्शन ए है पश्चिम बंगाल एवं बिहार, ऑप्शन बी है ओडिशा एवं आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी है कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश, ऑप्शन डी है पश्चिम बंगाल एवं ओडिशा। तो इनमें से मचकुंड परियोजना, मचकुंड परियोजना किन दो राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, यानी कि ओडिशा एवं आंध्र प्रदेश। जो मचकुंड परियोजना है वो ओडिशा एवं आंध्र प्रदेश राज्यों की सम्मिलित परियोजना है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है मयूराक्षी परियोजना। क्या कह रहा है? मयूराक्षी परियोजना से भारत के कौन से दो राज्य लाभान्वित हो रहे हैं? क्या कह रहा है? मयूराक्षी परियोजना से भारत के कौन से दो राज्य लाभ उठा रहे हैं, लाभ प्राप्त कर रहे हैं, लाभान्वित हो रहे हैं, मीनिंग एक ही है। तो क्या कह रहे हैं? मयूराक्षी परियोजना से भारत के कौन से दो राज्य लाभ उठा रहे हैं? तो ऑप्शन ए है बिहार एवं उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है पश्चिम बंगाल एवं असम, ऑप्शन सी है पश्चिम बंगाल एवं झारखंड, ऑप्शन डी है झारखंड एवं मध्य प्रदेश। तो इनमें से कौन से दो राज्य है जो मयूराक्षी परियोजना से भारत के दो राज्य लाभ उठा रहे हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी कि पश्चिम बंगाल एवं झारखंड। जो मयूराक्षी परियोजना से पश्चिम बंगाल एवं झारखंड जो है राज्य ये लाभ उठा रहे हैं। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीराकुंड परियोजना किस राज्य में? क्या कह रहा है, हीराकुंड परियोजना किस राज्य में? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी है झारखंड, ऑप्शन सी है छत्तीसगढ़, ऑप्शन डी है ओडिशा। तो इनमें से हीराकुंड परियोजना किस राज्य में है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी कि ओडिशा। जो हीराकुंड परियोजना है वो ओडिशा राज्य में स्थित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, काकरापार, क्या कह रहा है, काकरापार परियोजना किस नदी से संबंधित है? क्या कह रहा है, काकरा काकरापार परियोजना किस नदी से संबंधित है? ऑप्शन ए है ताप्ती, ऑप्शन बी है नर्मदा, ऑप्शन सी है तुंगभद्रा, ऑप्शन डी है कृष्णा। तो इनमें से काकरापार परियोजना किस नदी से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए है यानी कि ताप्ती नदी। जो काकरापार परियोजना है वो ताप्ती नदी से संबंधित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरना परियोजना कहाँ स्थित है? क्या कह रहा है, गिरना परियोजना कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है ओडिशा, ऑप्शन डी है छत्तीसगढ़। तो इनमें से गिरना परियोजना कहाँ स्थित है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि महाराष्ट्र। गिरना परियोजना जो है वो महाराष्ट्र में स्थित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि निम्नांकित में से कौन सा भारत नेपाल सहयोग परियोजना के अंतर्गत नहीं आता है? क्या कह रहा है कि कौन सा भारत नेपाल सहयोग परियोजना के अंतर्गत नहीं आता है? ठीक है, ऑप्शन ए है टनकपुर बांध योजना, ऑप्शन बी है पंचवेश्वर पंच पंचवेश्वर परियोजना, ऑप्शन सी है चूखा परियोजना, ऑप्शन डी है शारदा बांध परियोजना। तो क्या कह रहा है कि जो भारत नेपाल सहयोग परियोजना है, जो भारत नेपाल सहयोग परियोजना है, इनमें से कौन सी परियोजना है जो भारत नेपाल सहयोग परियोजना के अंतर्गत नहीं आती है? ठीक है, नहीं आती है, याद रखना, भारत नेपाल सहयोग परियोजना के अंतर्गत नहीं आती है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी कि चूखा परियोजना। जो चूखा परियोजना है ये भारत नेपाल सहयोग परियोजना के अंतर्गत नहीं आता है। और जो ऑप्शन ए है टनकपुर बांध परियोजना, ऑप्शन बी है पंचेश्वर परियोजना, ऑप्शन डी है शारदा बांध परियोजना। तो ये जो तीन बांध परियोजना है ये भारत और नेपाल सहयोग परियोजना के अंतर्गत आते हैं। केवल चूखा परियोजना है जो कि भारत नेपाल सहयोग परियोजना के अंतर्गत नहीं आता है। ठीक है, तो ये जो तीन बच गए ए बी डी ये तीन भारत नेपाल सहयोग परियोजना के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? क्या बताना है कि कौन एक सुमेलित नहीं है, यानी कि कौन एक गलत है, कौन सा, ठीक है। ऑप्शन ए है माही बजाज सागर परियोजना गुजरात एवं राजस्थान। ऑप्शन बी है चंबल परियोजना राजस्थान एवं मध्य प्रदेश। ऑप्शन सी है व्यास परियोजना राजस्थान पंजाब एवं हरियाणा। ऑप्शन डी है इंदिरा गांधी नगर परियोजना राजस्थान एवं पंजाब। तो इनमें से कौन सा एक सुमेलित नहीं है जो कि गलत है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है, यानी कि इंदिरा गांधी नगर परियोजना राजस्थान एवं पंजाब ये गलत है, और जो ए बी सी है ये सही है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीराकुंड परियोजना किस नदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करता है? क्या कह रहा है कि जो हीराकुंड परियोजना है वो इनमें से किस नदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करता है? ऑप्शन ए है महानदी, ऑप्शन बी है तापी, ऑप्शन सी है नर्मदा, ऑप्शन डी है कृष्णा। तो इनमें से कौन सी नदी के जल को प्रवाह करता है हीराकुंड परियोजना? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए यानी कि महानदी। जो हीराकुंड परियोजना है वो महानदी, महानदी के जल को प्रवाह, जल प्रवाह को नियंत्रित करता है हीराकुंड परियोजना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है आंध्र प्रदेश एवं ओडिशा। क्या कह रहा है? आंध्र प्रदेश एवं ओडिशा की सम्मिलित परियोजना है। क्या कह रहा है? जो इनमें से आंध्र प्रदेश एवं ओडिशा, आंध्र प्रदेश एवं ओडिशा इनकी जो सम्मिलित परियोजना है वो कौन सी है? ऑप्शन ए है पोचमपाद, ऑप्शन बी है मचकुंड, ऑप्शन सी है मयूराक्षी, ऑप्शन डी है नागार्जुन। तो इनमें से आंध्र प्रदेश एवं ओडिशा की सम्मिलित परियोजना है तो कौन सी है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, यानी कि मचकुंड। जो आंध्र प्रदेश और ओडिशा की सम्मिलित परियोजना है वो मचकुंड है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है उकाई परियोजना कहाँ स्थित है? क्या कह रहा है कि उकाई परियोजना, जो उकाई परियोजना है वो कहाँ स्थित है ये बताना है। जो उकाई परियोजना है वो कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश में तापी नदी पर, ऑप्शन सी है गुजरात में तापी नदी पर, ऑप्शन डी है गुजरात में साबरमती नदी पर। जो उकाई परियोजना है वो इनमें से किस नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या होगा?
तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी यानी कि गुजरात में तापी नदी पर। जो उकाई परियोजना है वो गुजरात में तापी नदी पर स्थित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है सरदार सरोवर परियोजना। क्या कह रहा है कि सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर चल रही है? कौन सी परियोजना? सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर चल रही है? ऑप्शन ए है कृष्णा नदी, ऑप्शन बी है ताप्ती नदी, ऑप्शन सी है गोदावरी नदी, ऑप्शन डी है नर्मदा नदी। तो इनमें से सर, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर चल रही है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है यानी कि नर्मदा नदी। जो सरदार सरोवर परियोजना है वो नर्मदा नदी पर चल रही है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है पेरियार जल विद्युत परियोजना। क्या कह रहा है कि जो पेरियार जल विद्युत परियोजना है वो किस राज्य में है? पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में? ऑप्शन ए है केरल, ऑप्शन बी है तमिलनाडु, ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश, ऑप्शन डी है कर्नाटक। तो इनमें से पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए यानी कि केरल। जो पेरियार जल विद्युत परियोजना है वो केरल राज्य में स्थित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। क्या कह रहा है कि कौन सी, इनमें से कौन सी बहु उद्देश्य नदी घाटी परियोजना का निर्माण टेनेसी नदी घाटी परियोजना के आधार पर किया गया है? क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सी नदी घाटी परियोजना का निर्माण टेनेसी नदी घाटी परियोजना के आधार पर किया गया है? ऑप्शन ए है नर्मदा सागर परियोजना, ऑप्शन बी है दामोदर घाटी परियोजना, ऑप्शन सी है भाखड़ा नांगल परियोजना, ऑप्शन डी है हीराकुंड परियोजना। तो इनमें से कौन सी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण टेन टेनेसी नदी घाटी परियोजना के आधार पर किया गया है? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी यानी कि दामोदर घाटी परियोजना। जो दामोदर घाटी परियोजना है इसका निर्माण टेनेसी नदी घाटी परियोजना के आधार पर किया गया है। तो आज क्लास यही खत्म होती है। Thank you watching my video. Please channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thank you.